Good evening friends and welcome to GLC IAS. GLC IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का स्वागत है। और जैसा कि हम लोगों ने नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन और उसके बाद में राज्य मानव अधिकार आयोग हम लोगों ने ख़त्म किया, स्टेट इलेक्शन अपना ह्यूमन राइट्स कमीशन हम लोगों ने ख़त्म किया। चलो अब हम लोग इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं हमारे राष्ट्रीय महिला आयोग की ओर, ठीक है ना। हम सभी लोग जानते हैं कि हर समाज में कुछ वल्नरेबल सेक्शंस होते हैं, ठीक है ना, ऐसे वर्ग होते हैं जो हमेशा कहीं ना कहीं शोषित और पीड़ित होते हैं। ऐतिहासिक रूप से भी वे आज तक पीड़ित होते आए हैं। तो कहीं ना कहीं उनके अधिकारों और उनके विकास को सुनिश्चित करने के लिए हम लोगों ने क्या बनाया, ऐसी कई राष्ट्रीय पहल हुई, संवैधानिक, सांविधिक और कई तरह की कार्यकारी पहल सरकारों के द्वारा की गई, जिसके माध्यम से उनके अधिकारों को हम लोग सुनिश्चित कर सकें और बेहतर तरीके से उनके जीवन यापन को सुलभ और सुचारू संचालन के लिए थोड़ी मदद कर सकें। तो कहीं ना कहीं उसी के अंदर हम लोगों ने देखा कि हमारे पार्ट पेपर टू, ठीक है ना, उसकी यूनिट टू के अंदर हम लोगों ने एक आयोग हम लोगों का है राष्ट्रीय महिला आयोग। तो कहीं ना कहीं आइए हम उसके बारे में जानते हैं। <clears throat> चलो, तो आप सभी लोग प्ले स्टोर पर जाकर, गूगल प्ले स्टोर पर जाकर G L C top fifty app download करें। MPPSC के प्री के नोट्स आपको हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम सभी में अवेलेबल हैं, यूनिट वाइज नोट्स अवेलेबल हैं, तो आप इन्हें जाएं, परचेस करें और संस्थान द्वारा प्रोवाइड किए गए सभी लाभों का लाभ उठाएं, ठीक है ना। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। तो बैचेस वगैरह शुरू होने वाले हैं, आप लोग जल्दी से जल्दी ऑनलाइन ऑफलाइन सभी कोर्सेस अवेलेबल हैं आप लोगों के लिए, ज्वाइन करें। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, राष्ट्रीय महिला आयोग, ठीक है ना। चलो शुरू करते हैं हम लोग कि राष्ट्रीय महिला आयोग का पहले परिचय देखते हैं हम लोग। राष्ट्रीय महिला आयोग 1990 के अधिनियम के द्वारा कब बनाया गया? उन्नीस सौ बयानवे में इसकी स्थापना हुई, ठीक है ना। अधिनियम आया था आपका राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 और अधिनियम आपका है 1992, ठीक है ना। चलो आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो उद्देश्य हम देखते हैं कि महिलाओं की शिकायतों को सुनकर, ठीक है ना, महिलाओं की शिकायतों को सुनकर उनको आ, सुनकर उनका समाधान करना और महिलाओं के अधिकारों का संरक्षण करना, ठीक है ना। कहीं ना कहीं महिलाएं कई सारी चीज़ों से और महिलाओं के साथ जो आ, शोषण होता है वो भी दोहरा होता है। इसलिए हम लोगों ने अक्सर देखा है कि महिलाओं को जो सुविधाएं दी जाती है वो भी दोहरे लाभ भी दिए जाते हैं, ठीक है ना। क्योंकि सबसे पहले तो किसी महिला का महिला होना ही उसके लिए एक शोषण का कारण बन जाता है, समाज के अंदर उसको सेकेंडरी नेचर का मान लिया जाता है। और उसके बाद अगर महिला अगर जनजाति या अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से है तो उसको और भी दोहरा कहीं ना कहीं वो परेशानी उसको झेलनी पड़ती है, क्योंकि ये जो वर्ग हैं इनके साथ भी कहीं ना कहीं जो भेदभाव का शिकार हो जाते हैं, ठीक है ना। चलो आइए हम लोग आगे देखते हैं। संगठन जो होता है इसका एक और पाँच का होता है, ठीक है ना। <clears throat> चलो कार्यकाल तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष, इनमें से जो भी पहले होगा वो इनका कार्यकाल होगा, या तो तीन वर्ष का कार्यकाल होगा या पैंसठ वर्ष की आयु का कार्यकाल होगा, ठीक है ना। चलो आगे हम लोग देखते हैं कि महिला आयोग के आखिर कार्य क्या है, आखिर करता क्या है महिला आयोग।
राष्ट्रीय महिला आयोग को निम्न कार्य इस प्रकार प्रदान किए गए हैं। सबसे पहले महिलाओं के विरुद्ध हुए अपराधों की शिकायतों को सुनना और उनका निवारण करना, ठीक है ना। सबसे पहले क्या है, महिलाओं के विरुद्ध हुए अपराधों की शिकायतों को सुनना और उनका <coughs> निवारण करना। सॉरी, आगे बढ़ते हैं। महिलाओं के लिए संवैधानिक और कानूनी सुरक्षा उपायों की समीक्षा करना, ठीक है ना, कि क्या संविधान में उनकी सुरक्षा के लिए क्या-क्या तरीके हैं और कानून बनाकर, लॉ बनाकर किस तरीके से उनके, उन्हें जो दिए गए हैं, अधिकार दिए गए हैं और उनको सुरक्षित रखने के लिए जो उपाय किए गए हैं वे किस हद तक कारगर हैं, ठीक है ना, तो उनकी समीक्षा करना। फिर हम लोग देखते हैं कि महिलाओं के लिए वैधानिक उपचार संबंधी उपायों का सरकार को सुझाव देना, ठीक है ना। कैसा? महिलाओं के लिए वैधानिक उपचार संबंधी उपायों का सरकार को सुझाव देना, ठीक है ना। चलो आइए आगे बढ़ते हैं। फिर महिलाओं द्वारा प्रदत्त शिकायतों के समाधान को प्रोत्साहित करना। क्या करना? महिलाओं द्वारा प्राप्त शिकायतों के समाधान को प्रोत्साहित करना, जिससे ज्यादा से ज्यादा वे अपने <coughs> अधिकारों का लाभ उठा सकें। चलो आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब अगले कार्यों की कड़ी में देखते हैं कि इस क्षेत्र में कार्यरत गैर सरकारी संगठन, जिसको हम लोग एनजीओज कहते हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, तो इस क्षेत्र में कार्यरत गैर सरकारी संगठनों को प्रोत्साहित करना ताकि वे भी सरकार के साथ हाथ से हाथ मिलाकर क्या कर सके, अपनी भूमिका सुनिश्चित कर सके और वे भी अपना योगदान दे सके और कहीं ना कहीं सरकार का कार्य कहीं ना कहीं यहाँ पर आसान हो सके। महिलाओं के हितों को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों पर सरकार को परामर्श देना। क्या करना? महिलाओं के हितों को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों पर सरकार को परामर्श देना, ठीक है ना। चलो आइए आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक वर्ष और अन्य समय पर जो आयोग उचित समझे उन रक्षा उपायों तथा कार्यों के बारे में केंद्र सरकार को रिपोर्ट प्रस्तुत करना। क्या करना? रिपोर्ट प्रस्तुत करना। फिर आगे, महिलाओं को संरक्षण प्रदान करने के लिए तथा समता विकास का उद्देश्य प्राप्त करने के लिए अधिनियम कानूनों का क्रियान्वयन सुनिश्चित करना, ठीक है ना। तो महिलाओं को संरक्षण प्रदान करने के लिए तथा समता विकास का उद्देश्य प्राप्त करने के लिए अधिनियमित कानूनों का क्रियान्वयन सुनिश्चित करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तथ्य, पहली महिला आयोग के अध्यक्ष जो थी वो कौन थी? श्रीमती जयंती पटनायक साहब, ठीक है ना। चलो, वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा कौन है? अध्यक्षा आपकी श्रीमती रेखा शर्मा है, ठीक है ना। फिर एक दो तीन चार पाँच छह सात लोग, ठीक है ना। सदस्यों में देख लें तो आगे देखते हैं हम लोग। श्रीमती कमलेश गौतम, श्रीमती सोसो साइजा, चंद्रमुखी देवी, श्यामला एस कुंवर, राजुलबेन एस देसाई और श्रीमती मीता राजविलोचन, ठीक है ना। राज्य महिला आयोग की जो अध्यक्ष हैं वो श्री लता वानखेड़े हैं, ठीक है ना।
चलो हम लोग अब आगे देखते हैं। इससे संबंधित हमने पहले ही बात की थी आयोग की शुरुआत में ही कि समाज का कुछ ऐसा वर्ग होता है जो कहीं ना कहीं शोषित, वंचित और पीड़ित हो सकता है। वल्नरेबल सेक्शन होता है जो शिकार के सबसे पहले पायदान पर होता है, जो शिकार होने में सबसे पहले इनका शिकार हो जाता है। तो राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग, ठीक है ना, national commission for the protection of child rights, ठीक है ना, बच्चों के अधिकारों का संरक्षण, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पीड़ित हो जाते हैं। स्थापना देखते हैं तो बाल अधिकार संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत 2005, अधिनियम कौन सा है, 2005 के अंतर्गत मार्च 2007 में, ठीक है ना, इसकी स्थापना होगी। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में यह कार्य करता है। किसके? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में यह कार्य करता है। आगे देखते हैं, संगठन देखते हैं। इसके संगठन में एक अध्यक्ष और छह सदस्य होते हैं, जिसमें कम से कम दो महिलाएं होना आवश्यक है, जिसमें कम से कम दो महिलाएं होना आवश्यक है। आगे देखते हैं नियुक्ति। सभी सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा होगी। किसके? सभी सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा होगी। कार्यकाल देखते हैं हम लोग, तीन वर्ष का होता है। कार्यकाल कितना? तीन वर्ष का होता है। और अध्यक्ष की अधिकतम आयु जो है वो पैंसठ वर्ष की तथा सदस्यों की अधिकतम आयु जो है वो साठ वर्ष होती है, ठीक है ना। कितनी? अध्यक्षों की जो है वो अधिकतम पैंसठ वर्ष है तथा सदस्यों की जो अधिकतम आयु है वो साठ वर्ष होती है। चलो कार्य हम लोग देखते हैं, ठीक है ना। चलो बाल अधिकारों के उल्लंघन की जांच करना, ठीक है ना, जो भी बच्चों के अधिकार है उनके जो उल्लंघन हो रहे हैं उसकी जांच करना और कार्यवाही के संबंध में सिफारिश करना कि आप ऐसा ऐसा करिए क्योंकि यहां यहां ऐसे अधिकारों की वंचना या अधिकारों का उल्लंघन पाया गया है। बाल अधिकार कानून के उल्लंघन के संबंध में शिकायतों की जांच कर सकता है, ठीक है ना। तो क्या कर सकता है? बाल अधिकार कानूनों के उल्लंघन के संबंध में शिकायतों की जांच कर सकता है। आगे देखते हैं, बाल अधिकारों के संरक्षण के लिए उस समय मौजूद कानून के तहत बचाव की स्थिति संबंधी जांच और समीक्षा करना तथा इनके प्रभावी क्रियान्वयन के उपायों की सिफारिश करना, ठीक है ना। प्रभावित लोगों को अंतरिम राहत देने के लिए सिफारिश कर सकता है, ठीक है ना। जो भी व्यक्ति से प्रभावित हुआ है, ठीक है ना, उसको राहत दिलाई जा सकती है। किसी व्यक्ति को पूछताछ करने हेतु बुलाना तथा साक्ष्यों की मांग कर सकता है, ठीक है ना। क्या कर सकता है? किसी व्यक्ति को पूछताछ करने हेतु बुलाना तथा साक्ष्यों की मांग कर सकता है। फिर न्यायिक जांच का आदेश दे सकता है। क्या कर सकता है? न्यायिक जांच का आदेश दे सकता है। चलो आइए आगे बढ़ते हैं। हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है। क्या कर सकता है? हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं। रक्षात्मक उपायों की कार्यशैली पर केंद्र सरकार के समक्ष रिपोर्ट प्रस्तुत करना, ठीक है ना, अपना प्रतिवेदन देना।
उन सभी कारकों की जांच करना जो आतंकवाद, सांप्रदायिक हिंसा, दंगों, प्राकृतिक आपदा, घरेलू हिंसा, एच आई वी एड्स, अनैतिक व्यापार, दुर्व्यापार, अश्लील चित्रण तथा वेश्यावृत्ति से प्रभावित बाल अधिकारों का लाभ उठाने का निदेश करते हैं, निषेध करते हैं तथा उपयुक्त सुधारात्मक उपायों की सिफारिश करते हैं। ठीक है ना, ये सभी कार्य हैं बाल संरक्षण आयोग के। चलो आखिरी में कुछ देखते हैं हम लोग कि अंत, अन्य अंतर्राष्ट्रीय समझौतों और साधनों व मौजूद मौजूदा नीतियों कॉमा कार्यक्रमों की समीक्षा करना व प्रभावी कार्यान्वयन के लिए सिफारिश करना। ठीक है, ये इसके कार्य हो गए। किशोर संरक्षण गृह, जुवेनाइल जो गृह होते हैं, हाउस होते हैं, होम्स होते हैं, या निवास के किसी अन्य स्थान बच्चों के लिए बनाए गए संस्थान का निरीक्षण करना जहां ऐसे पीड़ित और प्रभावित बच्चे उपस्थित होते हैं। तथ्य, बालकों को जीरो से या शून्य से अठारह वर्ष के आयु वर्ग में शामिल व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है। तो जो भी व्यक्ति इसमें लाभ लेता है वो जीरो से शून्य से अठारह वर्ष तक का व्यक्ति हो सकता है। राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग, पहले अध्यक्ष शांता सिन्हा, ठीक है ना। राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के वर्तमान जो अध्यक्ष हैं ये प्रियंक कानूनगो हैं। ठीक है, चलो तो आप सभी लोग गूगल प्लेटफॉर्म पर जाकर आप लोग GLC top 50 download करें और संस्थान द्वारा प्रोवाइड किए गए तमाम सुविधाओं का लाभ लें। ठीक है ना, अगले लेक्चर में अगली कड़ी के साथ हम लोग मिलते हैं। Thank you, जय हिंद।